नमस्कार दोस्तों तो चलिए आर्टीकल है हमारा आतंकवाद से संबंदित पिछले कुछ सालों के दौरान यह साप हो चुका है कि बैस्विक इस्तर पर आर्थिक गतिविदियों के सहज संचालन और अलग अलग देशों के विकास में आतंकवाद से आतंकवाद ने कैसी वादाएं खड़ी की हैं इसलिए आर्थिक सहयोग के लिए होने बाले तमाम अंतराष्टिय संबंदिन में हैं अगर आतंकवाद का सामना करना है या उस पर काबू पाने को लेकर भी वातचीत केंद में होती है तो यह ऐस वभाविक ही है कि विराजील के व्रासिलिया में गुरुबार को ग्यारेवे विक सम्मिलन में इस संगठन में सामिल देशों के बीच आपस में आर्थिक सहयोग के समानतराष्टंकवाद वीच चर्चा कब इसे बनाए तो इसकी वज़ाए यही है कि गौर तलब है कि विक सम्मिलन के पूर्ण सत्थ को संभोधित करते हुए फीधान मंतरी ने कहा है कि आतंकवाद से दुनिया की अरत विवस्था को अब तक 1000 अरब डॉलर का नुकसान हो चुका है यह अंदाजा लगाया जा सकता है कि विकास, सांती और संभरिद्धी के लिहाद से इतनी भारी रकम का क्या और कैसे इस्तेमाल हो सकता है था लेकिन आतंकी गत्ती विद्धियों की वज़े से भारी नुकसान या फिर उसका सामना करने में ख्यज़ की वज़े से इतनी बड़ी रासी बरवाद हो गई है आतंकवाद के लवल भारत में ही नहीं अलग-अलग फिर्माने पर दुनिया के कई देसों की समूची, राजनीती और आर्थिक विवस्ता वो पूरी तरह विभावित कर रहा है यह सच है कि विकास और सांती के लिए आतंकवाद आज सबसे वड़े खद्रे के रूम में सामने है इसके जग जाहिर होने के बाबजूद दुनिया के कुछ देस ना केवल इस समस्या की अंदेखी करते हैं वलकि फरोक चुरूप से आतंकी संगठनों के अपने सीमा के बीतर से गतिविदियां संचालित करने को लेकर आखें मूदे भी रहते हैं हलाकि भारत इस मामले पर अकसर दुनिया को ध्यान दिलातरा है कि अगर इस प्रुवित्ति पर रोक नहीं लगाई गई तो आतंकी समूव बैस्विक अर्थ विवस्ता को बड़ा नुकसान पहुचाएंगी भारत को इस दिसा में एक बड़ी कामयावी तम मिली जब चीन में हुए नौबे विक्स सम्मिलन में जारी गोशना में पहली बार पाकिस्तान की जमीन से आतंकवाद फैलाने वाले संगठन लसकरे तेवा जैसे मुहमद तक के तहरी के तालिवान हकानी के नेटवर्क आदी का नाम सार्वजनिक रोप से सामिल करते हुए इनकी आलोचना की गई थी तब विक्स देशों ने आतंकवाद को सह देने वाले देशों को तीकी फटकार भी लगाई थी यानि विक्स देशों के ताजा सम्मिलन में एक हथ तक सही लेकिन भारत को आतंकवाद के मसले पर दुनिया का ध्यान खीचने में फिर अहम कामयावी मिली खास तोर पर रूस के राश्पती विलादीर कुतिन के साथ दुई पक्षिये वैठक में पिधान मंत्री मौदी ने रड़नीतिक सांजेदारी को और मजबूत करने पर चर्चा की इसका मुक्ध देश आतंकवाद निरोधक सहयो के लिए एक ब्यापक तंत बनाना है रूस 2016 में हुए विक्स सम्मेलन में भी आतंकवाद के मसलिव भारत का साथ दे चुका है इस बार दोनों नेताओं के बीच यह सिकर सम्मेलन इस लिहास से भी महत्पूरा की भारत रूस संबन्दों के साथ भारत इसमें ब्यापार, सुरक्चा, संस्किती जैसे ब्याप, छेत्रों में ब्यापक सहयोग पर भी बातचीत आंगे बढ़िये इस समूची कवायाद में कि ना केवल भारत बलकि विस स्थर पर अरत विवस्ता के बादक तत्तों की पहचान और उनकी चुनोतियों का सामना करने की ठोस यह उजनाओं पर बातचीत आंगे बढ़िये और यह अंतराश्टी असांती और विकास के लिए आज से मत्फून है यह भी विक्स देशों के आर्थिक सहयोग की ओर बढ़ते कदमों में आतंक बाद जैसी समस्याओं से निपठने के लिए ठोस का एक्रम को सामिल करना वक्त की जरूरत है चलिए तो यह था हमारा एक मत्फून आर्टीकल या एडिटोरियल